आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर दोस्तों आप phonepe से बैंक का स्टेटमेंट निकाल, बिल्कुल आप निकाल सकते हैं। phonepe में एक नया फीचर आया हुआ है जिसके माध्यम से आप अपने बैंक का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं phonepe एप्लीकेशन से। कैसे आपको phonepe एप्लीकेशन से बैंक का स्टेटमेंट निकालना है, मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बिल्कुल नए तरीके से बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा, phonepe एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे चेक बैलेंस का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपल सा दोस्तों आपको चेक बैलेंस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं एक चेक बैलेंस का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे अब दोस्तों मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं bank statement का ऑप्शन दिखाई देगा। आप देख सकते हैं ऊपर में मेरा दो बैंक अकाउंट लिंक है phonepe में, एक पेटीएम पेमेंट बैंक, एक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो इन दोनों बैंकों का मैं दोस्तों bank statement निकाल सकता हूं सिर्फ phonepe एप्लीकेशन से। तो दोस्तों कैसे निकाल सकते हैं उसके लिए आपको करना क्या होगा, bank statement का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप bank statement के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको थोड़ा इंस्टॉल करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे बताया गया है कि अगर आपने phonepe से लोन लिया हुआ है तो लोन का भी स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं फर्स्ट ऑप्शन में बता रहा है कि लोन का भी आप स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। अगर दोस्तों आपने लोन लिया है phonepe से तो लोन का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। और phonepe में जो भी आपका बैंक अकाउंट लिंक है उस बैंक अकाउंट का भी स्टेटमेंट आप निकाल सकते हैं। और दोस्तों तीसरे में बता रहा है कि अगर आप phonepe में इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं तो इन्वेस्टमेंट किए हुए दोस्तों आप दोस्तों स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। जो भी आप इन्वेस्ट किए हुए हैं phonepe में उसका भी स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। और चौथे में दोस्तों बोल रहा है कि अगर आपने क्रेडिट कार्ड लिंक किया है तो क्रेडिट कार्ड का भी दोस्तों आप स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। तो इन चारों का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं, लोन का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं, bank statement निकाल सकते हैं, इन्वेस्टमेंट का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं और दोस्तों यहाँ पे क्रेडिट कार्ड का भी स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। उसके बाद नीचे आना, नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको get started with A A option दिखाई देगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों इस पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आपका जो नंबर से phonepe अकाउंट बना हुआ है वो नंबर आपका यहाँ पे नीचे में ऊपर में शो करेगा। उसके बाद नीचे में आपका phonepe का यूपीआई आईडी आपको यहाँ पे शो करेगा। अब आपको करना क्या होगा, रजिस्टर्ड विथ ओटीपी का ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपल से आपको करना क्या है, रजिस्टर्ड विथ ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों रजिस्टर्ड विथ ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी मैनुअली ले लेता है, अगर नहीं लेते तो आपको डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद नीचे में सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सबमिट के भी क्लिक कर देना है। मेरा ओटीपी मैनुअली ले लिया है। लेने के बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, सबमिट का ऑप्शन दिखाई देगा, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद रजिस्टर्ड सक्सेसफुली हो जाएगा। अब दोस्तों आप अपने बैंक का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बोल रहा है सेलेक्ट बैंक, ऊपर में आप देख सकते हैं सेलेक्ट बैंक लिखा हुआ है। अब दोस्तों नीचे में देखिए जो भी बैंक ऊपर में आपको शो करेगा, यहाँ पे चार बैंक दिया हुआ है, इन चारों बैंकों का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं, जैसे कि एयू बैंक, फेडरल बैंक और दोस्तों कर्नाटका बैंक, उसके बाद यस बैंक। इन चारों बैंकों में अगर आपका अकाउंट है तो इन चारों बैंकों में से कोई भी एक बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इन चारों बैंकों में अभी फीचर दिया गया कि इनका स्टेटमेंट आप निकाल सकते हैं, पर दोस्तों यहाँ पे सभी बैंकों का नहीं दिया है।
पर आपको घबराने की जरूरत नहीं है, कुछ दिन में दोस्तों सभी बैंकों का यहाँ पे फीचर दे दिया जाएगा कि आप phonepe से बैंक अकाउंट को लिंक कर सकते हैं। जैसे कि मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का था, अभी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अभी दोस्तों ये फीचर नहीं दिया कि phonepe से आप बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। अभी चार बैंकों का दिया गया है। अब आपको करना क्या होगा, स्टेटमेंट download कैसे करेंगे? अगर आपका ये सब बैंक है तो आपको करना क्या होगा, स्किप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे व्यू स्टेटमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक नहीं करना है। सबसे पहले आपको माई अकाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा, नीचे में आप देख सकते हैं माई अकाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा, उसके नीचे में बैंक अकाउंट लिखा हुआ है, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे दोस्तों बैंक अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे नीचे में लिख रहा है ऐड बैंक अकाउंट, तो आपको करना क्या होगा, ऐड बैंक अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे अब यहाँ पे चार बैंक दिया गया है। अगर दोस्तों इन चारों बैंकों में कोई भी आपका अकाउंट है तो दोस्तों आपको उसको सेलेक्ट करना है। उसको सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप अपने बैंक का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। पर सभी बैंकों में अभी ये फीचर नहीं दिया कि आप phonepe से बैंक का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। पर कुछ दिन में ये सभी फीचर आ जाएगी सभी बैंकों के लिए कि आप बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं phonepe से। आपको बैक आना है, बैक आने के बाद दोस्तों व्यू स्टेटमेंट पे क्लिक करेंगे तो आप अपने बैंक का स्टेटमेंट आप देख सकते हैं। उसके बाद नीचे में आपको डाउनलोड का भी ऑप्शन दिखाई देगा, डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो आपका पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे बता रहा है नो बैंक अकाउंट लिंक है, तो मेरा बैंक अकाउंट नहीं लिंक है क्योंकि दोस्तों मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का है और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अभी ये फीचर नहीं दिया कि आप phonepe से बैंक का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। और अगर आपका एयू बैंक, फेडरल बैंक और दोस्तों कर्नाटका बैंक और यस बैंक है तो दोस्तों आप phonepe से बैंक का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप लोन का भी स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। I hope दोस्तों वीडियो पसंद आएगी, वीडियो पसंद वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।